नमस्कार दोस्तों, डेट है आज का 4 जनवरी 2021 और स्वागत है आपका आज के CURRENT AFFAIRS में। CURRENT AFFAIRS शुरू करने से पहले मैं पूछना चाहता हूँ आपसे कि आपका सबसे बड़ा मोटिवेशन क्या है ज़िंदगी में? इसका आंसर ये है, आपकी सोच। आपकी अगर आपने सोच लिया है कि मुझे ये हासिल करना है तो आप खुद रोज़ाना अपने आप को मोटिवेट करेंगे क्योंकि आपको वो हासिल करना है, आपने सोच रखा है, आपकी एक ड्रीम है। और अगर आप खुद को रोज़ मोटिवेट नहीं कर पाते हैं तो वो आपका ड्रीम नहीं, एक ख्वाहिश है या फिर आप विश कह सकते हैं। दोस्तों, रोज़ाना पॉजिटिव चीज़ें पढ़ना ज़रूरी है, लेकिन मोटिवेटेड रहना सिर्फ पढ़ने से या फिर कहीं सुनने से नहीं रहता। आप अगर ड्रीम को लेके अपने सीरियस है तो आप रोज़ाना अपने आप को मोटिवेटेड फील करेंगे और आपको करते रहना चाहिए। आइए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। कौन से दो वैक्सीन्स को क्लियर किया गया है drug general controller of India ने? ऑप्शंस है कोविशील्ड, कोवैक्सीन, फाइजर या फिर ए एन डी। तो आंसर है both A and D. Covishield और कोवैक्सीन दोनों को ही अप्रूव किया गया है। कोवैक्सीन को बनाया है भारत बायोटेक ने और कोविशील्ड को बनाया है Serum Institute of India Private Limited ने। तो आपके लिए एक क्वेश्चन है, भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये दोनों कहाँ पे हैं, आप मुझे लिख के बताएंगे। और इनका इमरजेंसी यूज़ के लिए अलाउ किया गया है। और डीजीसीआई की अगर हम बात करें तो इस समय है doctor V K Somani. Doctor V K Somani हमारे इस समय के डीजीसीआई हैं। और डीजीसीआई वो अथॉरिटी होती है जो कोई भी वैक्सीन को पास करती है और इनके अप्रूवल के बाद ही वो मार्केट में आ सकता है। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, मिशन रोजगार ये किस स्टेट ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। हाल ही में उत्तर प्रदेश ने पीएम आवास योजना शहरी में बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट का खिताब जीता था और उत्तर प्रदेश के ही मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट ने भी बेस्ट परफॉर्मिंग म्यूनिसिपैलिटी का भी अवार्ड जीता था। ये मिशन रोजगार किस लिए है? ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए। आपको पता होगा बहुत सी धांधलियाँ न्यूज़ में आती रहती है उत्तर प्रदेश में, और जो एक फेमस वर्ड है जुगाड़, जी हाँ, ये वर्ड बहुत यूज़ होता है कि जुगाड़ है हमारा, हो जाएगा। तो इन सबको रोकने के लिए मिशन रोजगार शुरू किया गया है और इसके तहत मुख्यमंत्री बहुत बार देखा गया है कि वो खुद ही अपॉइंटमेंट लेटर देते हैं यूथ्स को।
अगला क्वेश्चन हम अगर चले, कौन से गवर्नमेंट पीएसयू, पीएसयू मतलब पब्लिक सेक्टर यूनिट ने 600 रूरल गवर्नमेंट स्कूल्स को स्मार्ट क्लासेस में बदलने की तैयारी कर ली है? ऑप्शंस है रेलटेल, गेल, सेल या फिर बीएसएनएल। यहाँ आप गेल जो देख रहे हैं इसका क्या है, Gas authority of India limited, और सेल का फुल फॉर्म है steel authority of India limited. ये सारी गवर्नमेंट की कंपनियाँ हैं और आंसर क्या है, रेलटेल। अब रेलटेल की अगर बात करें तो आपने ये बोर्ड अक्सर देखा होगा, कहाँ पे, रेलवे स्टेशंस में। जी हाँ, जो आपको रेलवे स्टेशंस में फ्री वाईफाई मिलता है और आप जो वहाँ पे यूज़ करते हैं वो रेलटेल के द्वारा ही दिया जाता है और ये गवर्नमेंट सेक्टर की एक यूनिट है, ना कि प्राइवेट। और ये 600 स्कूल्स में जो स्मार्ट क्लासेस बनाने की योजना है, इससे साढ़े तीन लाख बच्चों को फ़ायदा पहुंचेगा। तो ये बहुत ही अच्छा स्कीम है अगर इम्प्लीमेंट हो जाए अच्छे से तो। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, ट्राइफेड किस मिनिस्ट्री के अंडर है जो नॉर्थ ईस्ट के प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहा है मार्केटिंग के जरिए? तो ऑप्शन है ministry of trade and commerce, ministry of tribal affairs, ministry of tourism और नन। तो आंसर सही है ministry of tribal affairs. Ministry of tribal affairs की ये स्कीम है ट्राइफेड, और इसके तहत ministry of tribal affairs promote करता है ट्राइबल इंडिया के प्रोडक्ट्स को। और ट्राइफेड की अगर फुल फॉर्म की हम अगर बात करें, tribal cooperative marketing development federation of India limited. और हमारे मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स कौन है? अर्जुन मुंडा। अर्जुन मुंडा है हमारे मिनिस्टर फॉर ट्राइबल अफेयर। और ये जो नॉर्थ ईस्ट के प्रोडक्ट्स प्रमोट होंगे, इसके पोस्ट इंडिया के साथ भी, इंडिया पोस्ट के साथ, साथ ही साथ DoNER development of north east region, इन दोनों के साथ मिलके इसे प्रमोट किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, prime minister is set to dedicate which pipeline on fifth January under one nation one grid. तो आपने बीजेपी गवर्नमेंट के अंडर अक्सर देखा होगा one nation one grid, one nation और कुछ और, वन नेशन कुछ और। तो वन नेशन वाले जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, अगर आपको कोई पूछा जाए तो आपको बेझिझक याद रहना चाहिए कि ये एनडीए गवर्नमेंट यानी कि करंट गवर्नमेंट के अंडर ही हो रही है। और ये जो पाइपलाइन है वो कहाँ इनाग्रेट हुई है? कोची बेंगलुरु में। ये कल इनाग्रेशन होगा। कोची है केरला में और बेंगलुरु है कर्नाटका में।
इसके अंडर पाइपलाइन के थ्रू अफोर्डेबल प्राइसेस में गैस पहुंचाए जाते हैं और ये 405 किलोमीटर का होगा। ये जो पाइपलाइन है ये 405 किलोमीटर का होगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। कौन से ट्रॉपिकल साइक्लोन ने जल्द ही फिजी को हिट किया है? अब फिजी अगर देश की हम बात करें, ये छोटा सा देश है। आप वर्ल्ड मैप में अगर देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के साउथ, साउथ ईस्ट रीजन में आता है। ये देखिए फिजी की कैपिटल है सुवा और ये बहुत ही छोटा सा देश है। इसमें साइक्लोन यासा आई है और ये न्यूज़ में क्यों आया है? क्योंकि साइक्लोन यासा आया है इसलिए भी, और इंडिया ने इन्हें शेल्टर होम्स और हाइजीन प्रोडक्ट्स की मदद भी भेजी है। और यहाँ पे आप विंस्टन साइकिल को जो देख रहे हैं, ये साइक्लोन भी आया था 2015 में, तब भी भारत ने फिजी की भरपूर मदद की थी। दोस्तों आपने अक्सर सुना होगा कि कभी-कभी हरिकेन का आप नाम सुनते हैं, कभी साइक्लोन का, कभी टाइफून का। तो ये जो तूफान है वो सब एक ही है। इंडिया में साइक्लोन आप सुने होंगे, तमिलनाडु में आया था, बहुत ही डिवास्टेटिंग था श्रीलंका और तमिलनाडु में। चाइना के इन एंड अराउंड जब आता है तब आप सुनते हैं टाइफून का नाम। अभी यहाँ फिजी यहाँ पे है दोस्तों, ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर इस, इसके बीच ही में है फिजी। यहाँ पे आया तो अब देखिए साइक्लोन यासा हम बोलते हैं। अफ्रीका के इन एंड अराउंड भी आएगा तो साइक्लोन होगा, नॉर्थ और साउथ अमेरिका के इधर आएगा तो भी साइक्लोन होगा, और इस रीजन में आता ही नहीं है क्योंकि ये बहुत ठंड रहता है यहाँ का पानी। और अमेरिका के आसपास आता है या फिर यूरोप के आसपास आता है तो यहाँ हरिकेन। तो इस मैप को आप, मैं इरेज कर दे रहा हूँ, इस मैप का आप स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि ये बहुत काम का मैप है। आपको जब भी डाउट होगा कि कहाँ पे हरिकेन है कहाँ पे साइक्लोन है, इसको आप दो तीन चार बार अगर रिवाइज कर ले इस मैप को तो आप इजीली ऑप्शंस जब आते हैं तब आप पॉइंट आउट कर सकते हैं नहीं हरिकेन बोला गया तो ये उस रीजन का होगा। तो आप ऑब्वियसली दो से तीन ऑप्शंस को तो ऐसे ही एलिमिनेट कर सकेंगे। आगे बढ़ते हैं। इंडिया और पाकिस्तान ने अभी जल्दी में एक लिस्ट एक्सचेंज किया हुआ है। उस लिस्ट में है क्या? सिविलियन प्रिजनर्स, फिशरमैन, टेररिस्ट या फिर इंटेलिजेंस। दोस्तों यहाँ ऑप्शन रह गया, एक्चुअली ऑप्शन होगा सिविलियन प्रिजनर्स और फिशरमैन।
हर साल एक जनवरी को और जुलाई को हम एक्सचेंज करते हैं इंडिया और पाकिस्तान की सिविलियन प्रिजनर्स और फिशरमैन कितने कैद है। दोस्तों, जो सदर्न रीजन होता है या फिर गुजरात के इन एंड अराउंड वाला रीजन होता है, वहाँ पे ओशन से जब मछुआरे मछली पकड़ते हैं तो उन्हें अक्सर पता नहीं होता है कि इंडिया की बाउंड्री कहाँ तक है, मैरीटाइम बाउंड्री, तो वो अक्सर क्रॉस कर जाता है। और ऐसा पाकिस्तान के फिशरमैन के साथ भी होता है, तो उन्हें इंडियन नेवी या फिर इंडियन कोस्ट गार्ड कैद कर लेती है और उसके बाद वो प्रिजनर बन जाता है। और ये बहुत दुखदाई होता है, कभी-कभी वो सालों सालों वापस नहीं आते, कभी-कभी दूसरे ही देश में बिना परिवार को देखे हुए उनकी मृत्यु भी हो जाती है, क्योंकि इंटरनेशनल बाउंड्री जब पार कर जाता है तो आपकी गवर्नमेंट की बात वहाँ नहीं मानी जाती है। इंडिया में बात करें तो इस समय दो सौ तिरसठ सिविलियन प्रिजनर्स है और सतहत्तर फिशरमैन है पाकिस्तान के, और पाकिस्तान में हमारे भारत के 49 सिविलियन प्रिजनर्स है और 270 फिशरमैन है। तो इनके परिवार के ऊपर क्या बीतता होगा आप समझ सकते हैं। आज के क्वेश्चन की अगर बात करें तो ये है, who was the first European foreigner who tried to stop sati. अब इसको आप ध्यान से देखिए, फर्स्ट यूरोपियन फॉरेनर, हम सभी जानते हैं सती किसने बैन किया है, लॉर्ड बेंटिक ने, है ना। बेंटिक मतलब बैन किया है तो बेंटिक। लेकिन यहाँ मैं पूछ रहा हूँ फर्स्ट यूरोपियन फॉरेनर, तो किसने कोशिश किया था और यूरोप से कौन-कौन आए थे हमारे देश में अगर बात करें तो बहुत से कंट्रीज आए थे। आप इसका आंसर देंगे मुझे अगले क्वेश्चन में, ओ सॉरी कल। दोस्तों कल सावित्रीबाई फुले जी की जयंती भी थी, तो इनके बारे में भी आपको जानना चाहिए, आप इनके बारे में भी थोड़ा पढ़ लेंगे। दोस्तों आज के इतने ही क्वेश्चंस थे और जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं मैं उतने ही लाऊंगा, ना कि मैं ले आऊँ ज़्यादा दिखाने के लिए कि इतने सारे क्वेश्चंस हैं, लेकिन उनसे कुछ फ़ायदा होना नहीं है क्योंकि वो एग्जाम्स में आएंगे नहीं। और हाँ दोस्तों, मंथली कंपाइलेशन जो आएगा मंथ एंड में, जनवरी, अ, क्रॉस हो जाने के बाद, उसमें मैं आपको पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे, उस पे जाके आप पीडीएफ अवेल कर सकते हैं। और आप रेगुलरली ये वीडियोस देख रहे हैं, साथ ही साथ जब फाइनल मंथली कंपाइलेशन आएगा वीडियो देखने के बाद पीडीएफ एक बार पढ़ लेंगे तो आपका करंट अफेयर श्योर शॉट हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। जय हिंद।